सो हे गाइस, कैसे आप सब लोग? तो दोस्तों आज मैं फिर से आ चुका हूँ एक मज़ेदार टॉपिक के साथ जो कि है Imperative सेंटेंस। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोग को बताऊंगा Imperative सेंटेंस क्या होते हैं और उसी के साथ एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप सब लोगों को Imperative सेंटेंसेस के 15 एग्जाम्पल भी दूंगा, जिससे आपको और अच्छी तरीके से Imperative सेंटेंस समझ में आ जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। I am Mayank and you are watching Learning Funnel. तो दोस्तों Imperative सेंटेंस की जो डेफिनेशन होती है वो होती है a sentence that express a direct command, request, invitations, warning और instruction is called imperative sentence. यानी कि जो वाक्य एक्सप्रेस करता है एक डायरेक्ट कमांड को, रिक्वेस्ट को, इनविटेशन को, वार्निंग को और साथ ही साथ इंस्ट्रक्शन को, वो कहलाता है Imperative सेंटेंस। और Imperative सेंटेंस को hindi में हम कहते हैं संकेतवाचक वाक्य। तो चलिए अभी इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। दरवाजा बंद करें, शट द डोर। तो ये क्या है? ये एक कमांड है। ये मैं किसी को कमांड दे रहा हूं कि दरवाजा बंद करो, दरवाजा बंद करें, तो फिर ये कमांड है, इसलिए ये है Imperative सेंटेंस। इसी तरीके से कृपया मेरी मदद करो, हेल्प मी प्लीज, तो फिर ये क्या है? ये एक रिक्वेस्ट है, तो इसलिए ये क्या हो गया? ये एक Imperative सेंटेंस हो गया। दरवाजा खोले, कमांड है, ओपन द डोर, इसलिए ये क्या है? Imperative सेंटेंस, क्योंकि ये कमांड है। जल्दी मत करो, डोंट हरी, ये भी एक Imperative सेंटेंस है। मुझे खेल खेलने दो, let me play the game. वहां जाएं, गो देयर। बैठ जाओ, सिट डाउन। यहां से चले जाओ, गेट आउट ऑफ हियर। बात मत करो, डोंट टॉक। मुझे डांटो मत, डोंट स्कोल्ड मी। अपना कमरा साफ करें, क्लीन योर रूम। कृपया प्रतीक्षा करें, प्लीज वेट। कृपया कुछ देर इंतजार करें, प्लीज वेट अ मोमेंट। कृपया मुझे दें, प्लीज गिव मी। अपनी प्रतिभा दिखाओ, शो योर टैलेंट।
तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने आप सभी लोगों को Imperative सेंटेंस की डेफिनेशन बताई और साथ ही साथ इसके मैंने 15 एग्जांपल्स भी बताए। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो thanks for watching, keep tune with me and keep practicing.